नवस्कार आप देख रहे हैं नेक्स नाइ नियोज पॉलिटिकल बाइट राप के साथ मैं हूं करांदी सिंग्ग बी एल संतोष करनाटक में खासे चर्चा में हैं कहा जा रहा है कि ये बी एल संतोष की ही सोच थी जिस वज़ा से पुराने धा करने था बीजेपी में दरकिनार किये गए दरसल पेशे से केमिकल इंजिनियर बी एल संतोष राजनिती में केमिस्ट्री का बड़ा ख्याल रखते हैं इसलिए उनकी अरित्मैटिक भले ही विरोधियों को गड़बर नजर आती हो लेकिन असली केमिस्ट्री के हिसाब में काम करना उनकी फित्रत रही है बी एल संतोष बीजपी के और्गनाइजेशन सेकेट्री पत पर विराजमान है ये वो पत है जिस पर राश्टिय स्वैम सेवक संग बीजपी संगठन में काम करने के लिए अपने प्रचारकों को भीजती है इस पत पर विराजमान व्यक्ति कहने को बीजपी के राश्टिय अध्यक्ष के अंदर काम करता है लेकिन इस पत पर बने व्यक्ति की वफादारी संग प्रमुक के प्रती जो है वो ज़्यादा होती है और्गनाइजेशन सेकेटरी पर बीयल संतोष से पहले रामलाल संजे जोशी गोविंदा चारे और नरेंदर मुदी जैसे व्यक्ति भी रह चुके इसलिए बीयल संतोष सभी पूर्व के और्गनाइजेशन सेकेटरी से तागतवर और अलग गिने जाते हैं इसकी बड़ी वज़ा ये बताई जाती है कि संग के अलावा ये पीये मोदी के भी पसंद के खावपी ज़्यादा दिखाए देते हैं लिए किसे मंत्री बनाया जाए और किसे हटाया जाए इसकी ख़बर बीयल संतोष को होती है और इनके मार्फत ही हाई कमान का संदेशा बीजेपी के रेताओं तक पहुंचता है गुजरात के विजे अउरुपानी की सरकार हो या तिरुपरा में विपर अब देब की सरकारätter इन दोनों को सरकार से त्याग पत्र देने का फरमान भी बीयल संतोष की तरफ से भेज़ा गया था जाहिर है कि BJP ने BL संतोष का कद करनाटक की वज़े से खासे चर्चा में हैं और इसकी वज़ा कई BJP के धाकर निताओ द्वारा BL संतोष के खिराफ सीधा हमला करना है लेकिन पार्टी के भीतर और बाहर BL संतोष अपने कद और पद को लिकर इसलिए भी चर्चा में बने हुए हैं तो आप आप देख सकते हैं कि BL संतोष को लिकर के लगतार चर्चाएं चल रही हैं लेकना बहुत दल्चस्प होगा इस पूरे मामले में अब आगे की रिपोर्ट क्या निकल कर गयाती है फिलाल अभी के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही तेश दुनियक तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते हैं नेक्स नाइं योज पॉलिटकल बाइट